Hello everyone, this is Diksha Rathore and welcome back to my channel. So friends, बाल विकास का सॉल्व पेपर मैं लेकर आई हूँ जो 18 सितंबर 2016 में हुआ था CTET का। तो इसको हम सॉल्व कर लेते हैं और सबसे पहले आपको करना क्या है ये आप सभी को पता है। वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, तो शुरू कर लेते हैं आज की क्लास का सबसे पहला क्वेश्चन जो है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता प्रतिभावान शिक्षार्थी की है? ऑप्शन है, यदि किसी की गतिविधियां अधिक चुनौतीपूर्ण नहीं होती हैं तो वह कम प्रेरित अनुभव करता है और उब जाता है, वह बहुत ही तुनुक मिजाज होता है, वह रस्मी व्यवहार करता है जैसे हाथ थपथपाना, डोलना आदि, या वह आक्रामक और कुंठित हो जाता है। तो हमें ये विशेषता बतानी है जो प्रतिभावान शिक्षार्थी की है। तो यहाँ पर आंसर क्या सही हो जाएगा? आप वीडियो को पॉज कर लीजिए और अपना मूल्यांकन करिए कि आप जो है एक एग्जामिनेशन हॉल में बैठे हो और आपके सामने ये पेपर है और आप कितने क्वेश्चन आप सही करते हो, और लास्ट में ज़रूर बताइएगा। ये सोचिए कि ये आपका पेपर है। ओके, तो आंसर जो है सही हो जाएगा फर्स्ट आंसर। क्लियर। एक शिक्षिका अपनी प्राथमिक कक्षा में प्रभावी अधिगम को बढ़ा सकती है ड्रिल और अभ्यास के द्वारा, अपने विद्यार्थियों में प्रतियोगिता को प्रोत्साहन देकर, विषय वस्तु को विद्यार्थियों के जीवन के साथ संबंधित करके या अधिगम में छोटी छोटी उपलब्धियों के लिए पुरस्कार देकर। तो प्राथमिक कक्षा में प्रभावी अधिगम को बढ़ा सकती है, तो आंसर सही हो जाएगा यहाँ पर विषय वस्तु को जो है विद्यार्थियों के जीवन के साथ संबंधित करके। क्लियर। बच्चों के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? ऑप्शन देख लीजिए, बच्चे जानकारी के निष्क्रिय प्राप्त करता है, बच्चे समस्या समाधान करता है, बच्चे वैज्ञानिक शोध करता है या बच्चे पर्यावरण के सक्रिय अन्वेषक हैं। तो बच्चों के बारे में जो कथन सही है, देखिए समस्या समाधानकर्ता तो होते ही हैं, वैज्ञानिक शोधकर्ता भी हैं और सक्रिय अन्वेषक है, पर्यावरण के निष्क्रिय नहीं है। तो बी सी डी आंसर सही हो जाएगा। तो यहाँ पर जिन बच्चों ने ए आंसर दिया है, बी सी डी उनका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, और वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें और वीडियो को पॉज कर लिया करो भाई आप, ठीक है। विद्यार्थियों में संप्रत्यात्मक विकास को प्रोत्साहन देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि सबसे प्रभावी है? यदि करने के लिए कहकर विद्यार्थियों के गलत विचारों को सही विचारों में बदलना, विद्यार्थियों को बहुत से उदाहरण देना और उन्हें तर्क शक्ति का उपयोग करने के लिए प्रोत्साहित करना, जब तक विद्यार्थियों में वांछित संप्रत्यात्मक परिवर्तन न हो जाए तब तक दंड का उपयोग करना, या पुराने प्रत्ययों से किसी संदर्भ के बिना नए प्रत्ययों को अपने आप समझा जाना चाहिए। तो क्या सही आंसर होगा? प्रभावी विधि बोला है और जिसमें दंड आता है ये तो बिल्कुल नहीं होगा।
है ना। और ये भी नहीं है कि विद्यार्थियों के गलत विचारों को सही विचारों में बदलना, ये भी गलत है। या पुराने प्रत्ययों के किसी संदर्भ के बिना ही नए प्रत्ययों को अपने आप जो है समझा जाना चाहिए, ये भी गलत है। बल्कि बच्चों को एग्जाम्पल्स देने चाहिए और उन्हें तर्क शक्ति का उपयोग करने के लिए उनको मोटिवेट करना चाहिए। आंसर सही हो जाएगा हमारा सेकंड आंसर। प्राथमिक विद्यालय के बच्चे उस वातावरण में सबसे प्रभावी ढंग से सीखेंगे जहां शिक्षक एकाधिकारवादी है और स्पष्ट आदेश देता है कि क्या किया जाना चाहिए, जहां मूल रूप से पढ़ने लिखने और गणित की संज्ञानात्मक कुशलताओं पर ही ध्यान का केंद्र होता है और बल दिया जाता है, या जहां शिक्षक सारे अधिगमों में आगे होता है और विद्यार्थियों से निष्क्रिय रहने की अपेक्षा करता है, या जहां उनकी संवेगात्मक आवश्यकताओं की पूर्ति होती है और वे अनुभव करते हैं कि वे महत्वपूर्ण हैं। तो फिफ्थ का आंसर जो है सही हो जाएगा कि जिनकी ना इमोशनली जो नीड्स होती हैं उनकी पूर्ति होती है और वे अनुभव करते हैं कि वो भी इम्पोर्टेंट हैं, तो उसी इन्वायरमेंट में वो बच्चे सीख पाएंगे। तो आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा fourth answer. Okay, next question है, एक बच्चा खिड़की के सामने से एक कोए को उड़ता हुआ देखता है और कहता है एक पक्षी। इससे बच्चे के विचार के बारे में क्या पता चलता है? बच्चे की स्मृतियाँ पहले से भंडारित होती हैं। बच्चे में पक्षी का प्रत्यय विकसित हो चुका है। बच्चे ने अपने अनुभव बताने के लिए भाषा के कुछ उपकरणों का विकास कर लिया है। तो क्या सही आंसर होगा? तो तीनों ही आंसर बिल्कुल सही हैं, ए, बी और सी। ठीक है, तो तीनों ही ऑप्शन सही होंगे, ए, बी, सी और राइट। ठीक है, कोई शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को ऐसा क्या कहे कि उन्हें भीतरी प्रेरणा के साथ कार्य करने के लिए प्रोत्साहित कर सके, मतलब इंटरनली जो है बच्चे मोटिवेट हो सके, और क्या ऐसा कह सकती है टीचर बच्चों को, तुम उसके जैसा क्यों नहीं हो सकते, देखो उसने इसे एकदम ठीक कर दिया, काम जल्दी पूरा करो तो तुम्हें एक टॉफ़ी मिलेगी, ऐसा करने की कोशिश करो और तुम सीख जाओगे। मैं सीखना विद्यार्थी की अनौपचारिक सॉरी आंतरिक प्रेरणा है, जबकि किसी से पहले कार्य समाप्त कर प्रेरित करने में कार्य करने वाला विद्यार्थी या व्यक्ति जो है बाहरी प्रेरणा के रूप में कार्य कर रहा है, या चलो इसे इसके करने से पहले समाप्त कर लो। तो देखिए यही होगा कि इसे करने की कोशिश करो तुम सीख जाओगे, है ना, क्योंकि आंतरिक अभिप्रेरणा है, यहाँ पर एक्सप्लेनेशन साथ में दी हुई है। ठीक है डियर, तो इसमें क्या कहा गया है कि जबकि किसी से पहले समाप्त करना है ना, ये तो मतलब ये हो गया ना कि उसको बाहर से जो है एक्सटर्नल मोटिवेशन मिल रहा है। तो थर्ड आंसर जो है यहाँ पर हमारा सही है।
कोई शिक्षिका अपने विद्यार्थी को अध्ययन करने हेतु आंतरिक रूप से उत्प्रेरित करने के लिए कैसे प्रोत्साहित कर सकती है? प्रति प्रतियोगितात्मक परीक्षण से, व्यक्तिगत लक्ष्य निर्धारण करने और उनमें निपुणता पाने में उन्हें मदद देकर, साफ दिखाई पड़ने वाले इनाम देकर जैसे टॉफी, या उनमें चिंता और डर पैदा करके। तो एट्थ का यहाँ पर आंसर जो है सही हो जाएगा, वो है सेकंड आंसर, व्यक्तिगत लक्ष्य निर्धारित करने और उनमें निपुणता पाने में उन्हें मदद देकर। किसी प्रारंभिक कक्षा में प्रभावशाली शिक्षक का उद्देश्य विद्यार्थियों को उत्प्रेरित करना होगा रटकर याद करने के लिए जिसमें वे प्रत्यास्मरण करने में अच्छे बने। तो रटना तो बिल्कुल नहीं है। दंडात्मक उपायों का उपयोग करके जिससे वे शिक्षक का सम्मान करें, दंडात्मक उपायों का भी यूज़ नहीं करना है। ऐसे काम करने के लिए जिससे परीक्षा के अंत में वे अच्छे अंक पा सके, या सीखने के लिए जिससे वे जिज्ञासु बने और सीखने के लिए ही सीखना पसंद करें। तो पॉजिटिव में हमें आंसर देना है क्योंकि नहीं में नहीं पूछा है इन्होंने आंसर। तो जिज्ञासु जो है बहुत पॉजिटिव है, क्यूरियोसिटी अगर जिन बच्चों में होती है तो वो जल्दी सीखते हैं। तो आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा फोर्थ आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण प्रभावशाली विद्यालय की प्रथा का है? शारीरिक दंड, व्यक्ति सापेक्ष अधिगम, प्रतियोगितात्मक कक्षा या निरंतर तुलनात्मक मूल्यांकन। तो शारीरिक दंड तो नहीं होगा, ना ही निरंतर तुलनात्मक मूल्यांकन होगा, क्योंकि निरंतर जो है व्यापक मूल्यांकन होना चाहिए, ना कि तुलनात्मक, कंपैरिजन नहीं करनी है हमें, ठीक है। प्रतियोगितात्मक कक्षा भी नहीं होगी, व्यक्ति सापेक्ष अधिगम होगा। सेकंड आंसर जो है यहाँ पर हमारा सही है। विकास का सिरह पदाभिमुख दिशा सिद्धांत व्याख्या करता है कि विकास इस प्रकार आगे बढ़ता है, भिन्नों से एकीकृत कार्यों की ओर, सिर से पैर की ओर, ग्रामीण से शहरी क्षेत्रों की ओर, या सामान्य से विशिष्ट कार्यों की ओर। तो इलेवन का आंसर सही हो जाएगा सिर से पैर की ओर। इसमें कहते हैं इस सिद्धांत में कि बच्चे का जो डेवलपमेंट होता है वो सिर से पैर की ओर होता है। सबसे पहले सर डेवलप होता है बच्चे का, फिर भुजाएं डेवलप होती हैं और उसके बाद उसके पैर, ठीक है। भाषा विकास के लिए सबसे संवेदनशील समय निम्नलिखित में से कौन सा है? मध्य बचपन का समय, वयस्कावस्था, प्रारंभिक बचपन का समय या जन्म पूर्व का समय। तो यहाँ पर आंसर सही हो जाएगा ट्वेल्व का, तो वो है प्रारंभिक बचपन का समय। एक छः वर्ष की लड़की खेलकूद में असाधारण योग्यता का प्रदर्शन करती है। उसके माता-पिता दोनों ही खिलाड़ी हैं, उसे नित्य प्रशिक्षण प्राप्त करने भेजते हैं, सप्ताहांत में उसे प्रशिक्षण देते हैं। बहुत संभव है कि उसकी क्षमताएं निम्नलिखित दोनों के बीच परस्पर प्रतिक्रिया का परिणाम होगी। वृद्धि और विकास, स्वास्थ्य और प्रशिक्षण, अनुशासन और पौष्टिकता या आनुवंशिकता और पर्यावरण।
आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा आनुवंशिकता और पर्यावरण। हेरिडिटी का भी उस पर इफेक्ट पड़ रहा है क्योंकि इसके दोनों जो है पेरेंट, दोनों जो है मतलब माता पिता दोनों ही खिलाड़ी थे, तो उसका भी इफेक्ट बच्ची पर पड़ रहा है और कुछ इन्वायरमेंट का, क्योंकि वो ट्रेनिंग ले रही है, है ना। तो फोर्थ आंसर जो है यहाँ पर सही है। निम्नलिखित में से कौन से समाजीकरण के गौण वाहक हो सकते हैं, यानी सेकेंडरी फैक्टर? विद्यालय और पास पड़ोस यानी नेबर, विद्यालय और निकटतम परिवार के सदस्य, परिवार और रिश्तेदार, या परिवार और पास पड़ोस। तो देखिए प्राइमरी तो होता है उसकी जो फैमिली होती है, है ना, फैमिली के जो मेंबर्स होती हैं, लेकिन गौण होता है विद्यालय या उसका जो नेबर है। क्लियर, फर्स्ट आंसर सही है। लेव वाइगोत्स्की संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण है सामाजिक अनुक्रिया, मानसिक प्रारूपों, स्कीमास का समायोजन, उद्दीपक अनुक्रिया युग्मन या संतुलन। तो लेव वाइगोत्स्की ने जो है किस पर काम किया था? समाज पर काम किया था। तो सामाजिक अनुक्रिया, interaction, social interaction. Clear, first answer यहाँ पर सही है। किसी बच्चे का दिया गया विशिष्ट उत्तर कोहलबर्ग के नैतिक तर्क के सोपानों के विषय वस्तु के किस सोपान के अंतर्गत आएगा? यदि आप ईमानदार हैं तो आपके माता-पिता आप पर गर्व करेंगे, इसीलिए आपको ईमानदार रहना चाहिए। सामाजिक संकुचन अनुकूलन, अच्छा लड़की अच्छा लड़का अनुकूलन, कानून और व्यवस्था अनुकूलन या दंड आज्ञाकारिता अनुकूलन। तो राइट आंसर हो जाएगा वो है हमारा सेकंड आंसर। जीन पियाजे के अनुसार अधिगम के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? वयस्कों के व्यवहार का अवलोकन, ईश्वरीय न्याय पर विश्वास, शिक्षकों और माता-पिता द्वारा पुनर्बलन या शिक्षार्थी के द्वारा पर्यावरण की सक्रिय खोजबीन। तो 17 का आंसर सही हो जाएगा शिक्षार्थियों के द्वारा पर्यावरण की सक्रिय खोजबीन। जीन पियाजे के अनुसार प्रारूप स्कीमा निर्माण वर्तमान योजनाओं के अनुरूप बनाने हेतु नवीन जानकारी में संशोधन और नवीन जानकारी के आधार पर पुरानी योजनाओं में संशोधन के परिणाम के रूप में घटित होता है। इन दो प्रक्रियाओं को जाना जाता है समावेशन और अनुकूलन के रूप में, समीकरण और संशोधन के रूप में, समावेशन और समायोजन के रूप में, समायोजन और अनुकूलन के रूप में। तो 18 का आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा, वो है हमारा थर्ड आंसर, समावेशन और समायोजन के रूप में। किसी प्रगतिशील कक्षा की व्यवस्था में शिक्षक एक ऐसे वातावरण को उपलब्ध कराकर अधिगम को सुगम बनाता है जो नियामक है, समावेशन को हतोत्साहित करता है, आवृत्ति को बढ़ावा देता है या खोज को प्रोत्साहन देता है। तो 19 का आंसर जो है यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा, वो है खोज को प्रोत्साहन देता है। ठीक है, फोर्थ आंसर यहाँ पर हमारा सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, हार्वर्ड गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत सुझाता है कि बुद्धि को केवल बुद्धि लब्धि परीक्षा से ही निर्धारित किया जा सकता है। शिक्षक को चाहिए कि विषय वस्तु को वैकल्पिक विधियों से पढ़ाने के लिए बहुबुद्धियों को एक रूपरेखा की तरह ग्रहण करें। क्षमता भाग्य है और एक अवधि के भीतर नहीं बदलती। यह हर बच्चे को प्रत्येक विषय आठ भिन्न तरीकों से पढ़ाया जाना चाहिए ताकि सभी बुद्धियां विकसित हों। तो ट्वेंटी का आंसर जो है राइट होगा। हार्वर्ड गार्डनर ने बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया था, तो सेकंड आंसर हमारा सही होगा कि भी विषय वस्तु यानी कंटेंट को जो है अल्टरनेटिव मेथड से पढ़ाने के लिए बहुबुद्धियों को एक रूपरेखा की तरह ग्रहण करें। कोई पाँच साल की लड़की एक टी शर्ट को तह करते हुए अपने आप से बात करती है। लड़की द्वारा प्रदर्शित व्यवहार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? जीन पियाजे इसे अकेंद्रित भाषा कहेंगे, सेल्फ सेंटर्ड होती है जो, और ले वाइगोत्स्की इसकी व्याख्या बच्चे के द्वारा निजी भाषा से अपनी क्रियाओं को नियमित करने के प्रयासों के रूप में करेगा। जीन पियाजे इसकी व्याख्या सामाजिक अनुक्रिया के रूप में करेगा और ले वाइगोत्स्की इसे खोजबीन मानेगा। जीन पियाजे और ले वाइगोत्स्की इसकी व्याख्या बच्चे के द्वारा अपनी माँ के अनुकरण के रूप में करेंगे, या जीन पियाजे और ले वाइगोत्स्की इसकी व्याख्या बच्चे के विचारों की अकेंद्रित प्रकृति के रूप में करेंगे। तो आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा हमारा फर्स्ट आंसर। ठीक है, लिंग है यानी जेंडर है, शारीरिक संरचना, सहज गुण, सामाजिक संरचना या जैविक सत्ता। तो लिंग जो है वो है सामाजिक संरचना। ले वाइगोत्स्की के समाज संरचना सिद्धांत में दृढ़ विश्वास रखने वाले शिक्षक के नाते आप अपने बच्चों के आंकलन के लिए निम्नलिखित में से किस विधि को वरीयता देंगे? मानकीकृत परीक्षण, तथ्यों पर आधारित प्रत्यास्मरण के प्रश्न, वस्तुपरक बहुविकल्पीय प्रकार के प्रश्न या सहयोगी प्रोजेक्ट। 23 का आंसर सही हो जाएगा ले वाइगोत्स्की के समाज संरचना सिद्धांत में विश्वास रखने वाले एज अ टीचर, तो यहाँ पर आंसर सही हो जाएगा सहयोगी प्रोजेक्ट। अपनी कक्षा की व्यक्तिगत भिन्नताओं के भिन्नताओं से निपटने के लिए शिक्षक को चाहिए कि बच्चों को उनके अंकों के आधार पर अलग कर उन्हें नामित करें, बच्चों से बातचीत करें और उनके दृष्टिकोण को महत्व दें, विद्यार्थियों के लिए कठोर नियमों को लागू करें या शिक्षण और आंकलन के समान और मानक तरीके हों। तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस से निपटने के लिए शिक्षक को चाहिए कि बच्चों से बातचीत करें और उनके पॉइंट ऑफ व्यू को इम्पोर्टेंस दे। तो सेकंड आंसर जो है यहाँ पर हमारा सही है।
आंकलन उद्देश्यपूर्ण होता है यदि इससे विद्यार्थियों और शिक्षकों को प्रतिपुष्टि यानी फीडबैक प्राप्त हो। यह केवल एक बार वर्ष के अंत में हो। विद्यार्थियों की उपलब्धियों में अंतर करने के लिए तुलनात्मक मूल्यांकन किया जाए या इससे विद्यार्थियों में भय और तनाव का संचार हो। तो आंसर सही होगा, आंकलन जो है, असेसमेंट जो है, तभी महत्वपूर्ण होती है जब इससे विद्यार्थियों और शिक्षकों को फीडबैक मिले। तो फर्स्ट आंसर यहाँ पर सही है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा एनसीएफ 2005 के अनुसार शिक्षक की भूमिका है अधिनायकीय, अनुमतिपरक, सुविधादाता या सत्तावादी। तो अकॉर्डिंग टू एनसीएफ जो है, टीचर की जो भूमिका होती है वो फैसिलेटर की होती है। ओके, आंसर सही हो जाएगी हमारा थर्ड आंसर। अनुसंधान सुझाते हैं कि एक विविध कक्षा में अपने विद्यार्थियों से शिक्षिका की अपेक्षाएं विद्यार्थियों के अधिगम का एकमात्र निर्धारक होती है के साथ संबंधित नहीं मानी जानी चाहिए, पर कोई प्रभाव नहीं छोड़ती या पर महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ती है। तो 27 का आंसर सही होगा हमारा, पर महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ती है। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को शामिल करना जिनमें अक्षमता न हो उन बच्चों के लिए हानिकारक है। विद्यालयों पर भार बढ़ा देगा। शिक्षण के प्रति दृष्टिकोण विषय वस्तु और धारणा परिवर्तन की अपेक्षा रखता है या एक काल्पनिक लक्ष्य है। तो जो स्पेशल नीड वाले बच्चे हैं उनको शामिल करना, तो ये टीचिंग के प्रति जो है दृष्टिकोण, विषय वस्तु और धारणा परिवर्तन की अपेक्षा रखता है। तो थर्ड आंसर यहाँ पर हमारा सही है। विविध प्रकार की सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के बच्चों से युक्त कक्षा सभी विद्यार्थियों के अधिगम अनुभवों को बढ़ाती है। यह कथन है सही है क्योंकि बच्चे अपने साथियों से अनेक कौशल सीखते हैं। सही है क्योंकि इससे कक्षा अधिक श्रेणीबद्ध दिखाई देती है। गलत क्योंकि यह अनावश्यक स्पर्धा की ओर ले जाता है, या गलत क्योंकि यह बच्चों के लिए दुविधा उत्पन्न कर सकता है और वे स्वयं को अलग थलग महसूस कर सकते हैं। तो क्या सही आंसर होगा? तो 29 का आंसर सही हो जाएगा। सही है क्योंकि बच्चे अपने साथियों से अनेक कौशल सीखते हैं। सुनने में असमर्थ बच्चा जो है केवल अकादमिक शिक्षा से लाभ नहीं उठा पाएगा, उसे उसके स्थान पर व्यावसायिक शिक्षा दी जानी चाहिए। नियमित विद्यालय में बहुत अच्छा कर सकता है यदि उसे उपयुक्त सुविधा और साधन उपलब्ध कराए जाएं। नियमित विद्यालय में अपने सहपाठियों के समान कभी प्रदर्शन नहीं कर सकेगा। या श्रवण असमर्थता वाले बच्चों के विद्यालय में ही भेजा जाना चाहिए, नियमित विद्यालय में नहीं। तो सुनने में जिन बच्चों को प्रॉब्लम होती है वो अच्छा कर सकते हैं जब उन्हें उसके अकॉर्डिंग सुविधा मिले, साधन उपलब्ध कराएं, है ना। तो आंसर सही होगा हमारा सेकंड आंसर।
तो डियर ये थे आज का हमारा जो सॉल्व पेपर था, तो ये हमने फिनिश कर लिया है। और आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। YouTube में ही आपको बताना है कमेंट में, आउट ऑफ थर्टी आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। और ये है मेरा व्हाट्सअप नंबर eight two nine five zero two four three seven five, तो यहाँ आप कांटेक्ट कर सकते हो जो भी कुछ पूछना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सॉल्व पेपर के साथ। So thanks for watching my video. Do like, share and subscribe my YouTube channel. Till then bye bye, रब राखा, जय भोलेनाथ।